यहाँ पे आप देख पाओगे Doctor Ambedkar prophecies about China's mindset are proving right. जो भी अंबेडकर साहब ने कहा था China के बारे में, काफी हद तक मैं कहूंगा इवन क्वाड के बारे में भी काफी हद तक इन्होंने प्रेडिक्शन कर दी थी। ये बातें आज के समय जो भी जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं देख के हैरान हैं कि आज से कई दशकों पहले अंबेडकर साहब ने देख लिया था कि China क्या करने वाला है, क्या China की स्ट्रैटेजी होगी और किस तरीके से इंडिया को इससे नुकसान होने वाला होगा। अंबेडकर साहब ने 1951 में ही कह दिया था कि समय आ चुका है कि इंडिया साइड ले ग्लोबल पॉलिटिक्स में। ये जो नॉन अलाइनमेंट का फॉर्मूला है इससे इंडिया को कुछ खास मिलने वाला है नहीं। China इस बात को बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं करेगा कि इंडिया नॉन अलाइंड है। इंडिया को खुद को प्रॉपरली अलाइन करना चाहिए यूएसए के साथ, डेमोक्रेटिक कंट्रीज के साथ। और मिलिट्री प्रेडिक्शन कर दी थी कि मोस्ट प्रॉब्ली China इंडिया से पहले पावर्टी को इरेडिकेट कर देगा यहाँ पे। और फिर अंबेडकर साहब के जो बाद के स्पीचेस हैं वहां पर इन्होंने ये भी प्रेडिक्शन कर दी थी कि China धीरे धीरे इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, इनके पास डीप पॉकेट्स होंगी, पैसा इनके पास बहुत सारा होगा, क्योंकि अंदर ये डिसीजन बहुत ही जल्दी ले पाएंगे, रैपिड इकोनॉमिक प्रोग्रेस होगी। और उसके बाद काफ़ी बार ये लोग इंडिया को स्ट्रेटेजिकली नुकसान भी पहुंचाने की कोशिश करेंगे अपनी डीप पॉकेट से, मतलब कि इनके पास पैसा होगा। खैर, जो डेट ट्रैप का कॉन्सेप्ट है China का, ये अंबेडकर साहब ने काफ़ी हद तक प्रेडिक्ट कर दिया था आज से। इसके बाद अंबेडकर साहब ने जो क्वाड का बेसिक आइडिया है उसके बारे में भी बात करी। इन्होंने ये कहा कि instead of relying on China, India को फोकस करना चाहिए यूएसए पर। यूएस लेड जो कंट्रीज हैं और जो डेमोक्रेसीज हैं एशिया में, इनके साथ मिलकर इंडिया को एक नेचुरल ब्लॉक बनाना चाहिए। ये इन्होंने लिटरली कहा था कि इंडिया को एक लीग बनानी चाहिए डेमोक्रेसीज की इन एशिया। और अब घूम फिर के क्या हो रहा है, घूम फिर के देखो क्वाड बना है। दो तो ये सब होना चाहिए, अंबेडकर साहब ने कह दिया था आज से कई साल पहले। और।